कुद्रत का कहर गर्मी करके लग्या लॉक्टाउन जी हां से सारे जान देया कि एस वक्त दुनिया पार्द विच्छ कई देश जेही ने जित्थे पारी बर्साद ने कहर मचाया हुए है। ते कई जगावा ते लेंड स्लाइड दे मामले भी समड़ है। जेहां ही ग्वांटी देश इरान तो समड़ है। जी हां तम दास्ति है कि इरान इक जेहां देश जित्थे गर्मी कारण लोकाडू जेड़ा कुद्रत कहर चलला पहले है ते इस देश से बिच्छ जो है पूरी जानकारी की है आओ दास्तिया आज देश वीडियो दुमादें दिराही सो वीडियो नूं अंत तक जरूर देखना केहां दन्द है कि कुद्रत दिराल बेश कजी छेड़खान नी कर दिया पर कुद्रत नाल छेड़खान यकसरी मेंगी पैंदी है ते एस वाक्त कुद्रत दा केहर देखन नूं मिल रहे है दस्तिया कि ग्वांटी देश इरान दा बच्च भी जेहा कहर देखन नूं मिलिया जित्थे पारी गर्मी द चाल दिया लोकाणू करा दे अंदर ही रैंदली कहता गया दो दिन दे सरकारी चुटी दा एलान किता गया जी हां को दिन जोने पूरे स्कूल बैंक अते सरकारी दफ्तर बंद रही सी दस्तिया कि सरकारी एजंसिया दा कहना है कि कड़ाके दी गर्मी कारण लोका दे सेहते माड़ा असर पहरे हैं इस्तों इलावा खब्त ज्यादा हून करके बिश्री दी कमी आ जान दिया ते वर डेपदर कट लगने पैंदेरी दस्तिये कि इरान दे दखणी शेरा द विचुत आपमान 50 डिगरी सेल्सियस तक पौँंच गया एठ्थी तों दस्तिये कि मंगलवार नू तेहरान समेत कई बड़े शेरा द विचुत आपमान जिड है 40 डिगरी सेल्सियस दे नेडे सी इरान दे सरका ले दो दिना देवी देश देविच व्यापी बंदा फैसला किता मंगलवानू तेहरां समेत देश दे एक दर्जन शेरा देविच तापमान पजार डिग्री सेल्सियस तो भी ज्यादा सी इरान दा ज्यादा तरे हिस्सा पहाडी ते नीम है इस कारण एतने तापमान कदे भी ज्यादा नहीं हुंदा जेहें देविच तापमान बदना आते गर्भी कारण देश पाड़ दे विच बंद हुणा हरानी जनक गल है रते की एहें आम तो आपते तेहरान अते एस दे आले दो आले दे खुझ खेत्रा देविच गर्मी जरूर हुंदी है इस दे नाली ज्या बाग दा मौसम नुवंबर तो मई तक रेंद है जोदो कि गर्मिया मई तो अक्तूबर तक रेंदी है पर एस वार बहुत गर्मी पह रही है आम तो ते इरान दे विच गर्मिया दे मौसम दे विच तापमान चब्भी तो बत्ती डिग्री सेल्सियस दे वाद तो बाद पै गर्मिया थे पैह रही है है जितने आम तोरते सर्द्य द्युप मौसम लंबाते गर्मिया थोड़ी दिन दिली हंदै फो ते इनिवी सब्स गर्मिया है ॹै रांद बिच आ गर्मिया दोर्ब lle दे चुटी इसालार पूरा सफ़, अलां लग डार दे लेलता गया देकारण लोग बहुत परिशानली